श्रीमत भागवत के दस्में सकंद में चुराशिमा अध्याय ग्यारमाश लोग है उसमें लिखा है कि केवल जल्मय तीर्थ ही तीर्थ नहीं है गंगा यमना गंगा सागर या और जल्मय तीर्थ ही केवल तीर्थ नहीं है देखो अपना हिंदु धर्म कितना सत्य प्रिय है तीर्थों की प्रशनसा भी करता है और ये भी कहता है कि वो केवल तीर्थ ही तीर्थ नहीं है जहां देना सच्चाई का, जहां स्री क्रश्न की महिमा गाता है भागवत, यह महाभारत, वहां क्रश्न के भाईबल राम पियक करते, यह बात भी बताने से चुकता नहीं है, जहां राम जी की, जहां क्रश्न के गुनगान गाता है शास्त्र, वहीं क्रश्न के बेटे बदमास यह बयान भी बताने में इंकार नहीं करता और देर नहीं करता है। कितने तटवस्त धंग से अमारे शास्त्र मनें। कितनी सत्यप्रेता हैं अमारे शास्त्रों में। नहम्यान्ती तिर्थानी नदेवा मृच्छा लया गया है। ते पुनत तु लोके न दर्षनी दायवह साधवह। केवल जल मै तिर्थ ही तिर्थ नहीं है। और केवल मिट्टी या पत्थर की प्रतिमा ही देवता नहीं है। सुन लो। मंदिर में जाओ ऐसा बोलते हैं। और फिर ये भी बोलते हैं। के पत्थर या धातु की मूर्तियां ही केवल भगवान नहीं है। तिर्थ में जाओ ऐसा शास्त्र कहते हैं। लेकिन जल से भरेवे जलाश ही केवल तिर्थ नहीं आई। ऐसा भगवान बोल रहे है कहां बोल रहे है कि वसुदेव के यग्यमे श्री कृष्ण ने पत्तल उठाने की सेवा की थी और आगंतुक साधुओं के आओ भगत करते अच्छे-चे पुरुशों के पैर धुलाते बिठाते हैं पत्तले बिछाते और पत्तले उठाते ऐसी सेव कि आज थोड़े पैसे हो जाते है थोड़े पद्धी मिल्या कुछ मिल जाता है तो आदमी की अखड बढ़ जाते हैं लेकिन कृष्ण की सहजता देखो कृष्ण की नमरता देखो अराम सुगधास्ती की नमरता देखो उनके पास जो है वो अपने बास करोड उपे में भी अब नहीं मिल सकता है ऐसी चीज होती है संतो के पास और भगवान के पास जाये राम जी की गुरु जी आ र ए और राम जी अपने महल में सुबशे के समय निट्यक्रम कर रह थी ध्यान्भाजन में और देखा की खिड़की से की कि गुरु जी का रताया राम जी वो सेवश् परन यहां परर रखर रखर फिर पदहरूने चींग एब लगल मुल अमंगल दमन मर शेव के दवार पर स्वामी अमंगल का तो मूल है अमंगल का दमन होता फिर नात कोई काम होता तो अग्या करते दास जाता आपकी सेवा में कैसी है नमरता, गुरु से पहले जगपती जागे, राम और लक्षमन, गुरु जगे उसके पहले, राम लक्षमन जग जाते थे, सेवा में लग जाते थे, कैसी दिव्य संस्कृती, कैसा इसका असली भीत्री बढपन, धन पाकर बड़े हो गए, पद पाकर बड़ा होकर, चम कामरे की बड़पन है, वो कुर्सी की बड़पन है, वो धन की बड़पन है, उस बड़पन को माया भी समझ, तू अंतरात्मा की शरंट जाके अपनी असली बढपन को पैदा कर दे, तेरा कल्यान हो जाएगा, तेरा मंगल हो जाएगा. प्रफ़ बागवान जब कोई संत अए उनका स्वागत कर रहे थे, तो कई लोग तो स्वागत स्वागत कर रहे थे, तो कई लोग तो स्वागत स्वीकार कर के बैठे पतल पे, लेकिन कोई जीवनमुक्त अपने आत्मा की शरम में पहुंचे हुए, दूसरे के भाव को और रिकाल ज्यानी रिष्या है उनोंने कहा क्रश्न ये छोड़ दे लिला हम तुम्हे जानते है ये सारी ये नाटक बाजी छोड लाला, तुझे पुत्र नहीं चाहिए, दन नहीं चाहिए, वावाई नहीं चाहिए, तु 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 अपने स्वरूप में सदा रहता है क्रश्न अब ये पैर्धोने की और आओ भगत करने की ये भगति भाव दिखाने की लिला छोड़ो, ये चड़ो गले हैं, हटिन वटिन काई करो थे अंदाता, तब स्री कृष्न कहते के पचास वरश की निर्द्व, निष्कपट भगति से भी रदे का अज्यान नहीं मिटता है, त श्रीमद भागवत के दौसमा सकंद, चोर्याशीमा अध्याय और ग्यारमा स्लोग है ये, क्रश्न कहते हैं केवल जल मै तीर्थ ही तीर्थ नहीं है, और केवल मिट्टी या पत्थर या धातु की प्रतिमाही देवता नहीं है, संत पुरुष ही वास्तों में तीर्थ है, औ वही देवता है, क्योंकि उनका तीर्थों का बहुत समय तक सेवन करने के बाद, जीव पवित्र होता है, परंतु संत तो अपने दर्षन मात्र से जीव को कृतार्थ कर देते हैं, इसलिए मुझे चर्ण दोने दो, साधुनाम दर्षनम पातक नाशनों, प्रतिमाह के पास तो अपने भावना से पुजा करेंगे, अपना भाव जितना होगा उतना, प्रतिमाह तो प्रतिमाह है, काली माता तो वह है, वही की वही है, लेकिन रामकृषन देव का भावतिवर था, तो मा काली प्रगट हुई, अभी क्यों ने करते हैं, और पुजारी, जैराम जी बो स्वयम प्रक्टों, और स्रीनाथ जी भगवान ने प्रगट होकर दूद का प्याला ले लिया, नरो नाम की एक अहिर की कन्या को हुआ कि जब वल्लभाचारी के हाथ से स्रीनाथ जी भगवान दूद पीते हैं, तो मैं भी पिलाऊंगी, उसका भी भावतिवर हुआ समय की क कुछ सरिताब है, और एक दिन भगवान प्रगट होकर उसके हाथ में से भी दूद का प्याला लेकर पिया, लेकिन वही मूर्ती और उनीद मंदिर में, दामोंदर लाल जी नाम का पूजारी पूजा करता था और हंसा नाम की एक सुन्दर लड़की पर उसकी नजर लवर लवरी बन गय थे और भगवान के मुख मंदल का हीरा चोरी भी हो गया, भगवान की मूर्ती तो वही कि वही, अपूजारी दिन राद बैठा है, और भगवान के मुख मंदल का हीरा चोरी हो गया, और अंसा नाम की दर्शन करने आने वाली लड़की को लेके वह जैसा भाव और कर्म होता है, ऐसी प्रकृति में वेवस्ता हो जाती है। तो स्रीक्रश्न कहते हैं, कि यह मुर्ती और जलाश्य है, चीर काल का सेवन करने से प्राणी को अंत्यकर्ण सुद्ध करते हैं, लेकिन अंत्यकर्ण का अज्यान नहीं मिटाते हैं। लेकिन सादु पुरुष्टों दर्शन मात्र से पावन करते हैं, और वाणी से अज्यान मिटाकर मुझ अंतर आत्मा की शरण में पहुचाने का सामर्थे रखते हैं। श्री क्रश्ण कहते हैं, जो हाड मास के शरीर को मैं मानता है, और शरीर से पैदा हुए पुत्र परिवार को मेरा मानता है। जल से भरे हुए जलाशय को तिर्थ मानता है, दातू और पत्थर आदी से बनी हुए मूर्ती को भगवान मानता है, लेकिन महापुर्श में भगवत बुद्धी नहीं करता है, वो साक्षात गोखर, वो साक्षात वैशा की नंदन है, वैशा की नंदन मिंस कुमभार का ती मिन्स डॉंकी, डॉंकी मिन्स गधा, वैशा की नंदान, गधे के इतने नाम तो भगवान के अजार नाम हो तो क्या वड़ी बात है, नाराई, नारी, जिनको सातपुरुषों में पुझ्य बुद्धी नहीं है, वो गोखर है, गधा है, जैसे गधा बालू तो उठाता है, और महल तो बनवा लेता है, अपनी बालू से पीट पे ददद, लेकिन मकान बने तो वास्तो पुजन में भी नहीं, और पलंग पे भी गधाल हो नहीं हो तिर्थों की फदर उदर की मैने तो करते, लेकिन मुझ अंतरया मी घर में वो विष्रांती नहीं पाता, जिसको संत की करपा नहीं मिलती, जिनको सJAचसं नहीं मिलता बिनु सत संगन हरिक था, ते बिनु मोह न भाग, मोह गए बिनु राम पद, होवई न द्रड़ अनुराग सियावर राम चंद्र की राइग गुरु नानक सुबह कार्थिक के महने, जप जी का पाठ होता है, बैठे, एक लड़का आया, एक दिन आया, दूसरे दिन आया, तीसरे दिन आया, लड़का सब से पहले ना दोगे आ जाता, नानक जी की उस पर मीठी नजर पढ़ती रही आखिर उस लड़के को एक दिन बुलाया कि इतना सवेरे तू रोज आता है, तू क्या चाहता है, बोले मेरे को भगवान की भक्ती चाहिए उस संत ने भीतर से प्रसंता बाहर से परिक्षा के लिए दो शब्द कहे, कि तू क्यों भक्ती करे, अभी तो तू छुट्टा है, अभी तो बड़ा खेलने कुदने का समय है, फिर पढ़ा हो लिखो, फिर बुड़ा हो ये तो भक्ती करना, बोले माहराज, क्या पता कब मर जाए, क्यों, अभी थोड़ी तो मरेगा, बोले माहराज, मेरी माँ छठ के दिन उट्टिक्या बना रहे थी, सातम के लिए खाना बना रहे थी, तो लकडी जलाने के लिए चूला जलाया, तो चूले में बड़ी बड़ी लकडी थी, तो उसको आग नहीं पकड़ रहे थी, फिर मेरी माँ ने छोटी लकडियां मंगवाई और छोटी लकडियां डाली तो उसको आग जल्दी पकड़ गई, तो हो सकता है कि हमको भी मुरुत्यू के आग जल्दी पकड़ ले, इसलिए अभी से भजन करना चाहिए नहीं, नानक ने देखा बच्चा तो छोटा है लेक माँच माँच पिर जियों का तिलग करने का सुवाउसर भाई बुढधा को ही मिलता रहा, जै राम जी की, विवेख है शक्ति ज्ञान के साथ चलती तो शोभापादी, इसलिए ज्ञान तो मिलता है सत्संग से, तन सुकाय पिंजर कियो धरे रैन दिन ध्यान, तुलसी मिट नवासना बिना भीचारे ग्यान, भावना से आप भगवान पैदातो कर सकते हो, लेकिन भावना का भगवान भावना हटी, तो भगवान चूप, वास्तविक भगवान को पहचानने के लिए सत्गुरु की कुंजी लगनी जरूरी है झाल